ये टेक्टर बूचे की मसीन के लिए बहुत अच्छा है ये गरम नहीं होता है टेक्टर नमस्कार किसान दोस्तों तो आज हम बात करने वाले हैं महिंद्रा के 9605 डियाई के बारे में यह जो हमारे प्रमोटर भाई है वह में बताएंगे इस एक अबरे में एक अब हैं भी आता है तो विल सभी ओडल इसमें मिल जाएंगे अपना इसमें ना मोटर दी गई है यह सी आडी इंजन है इसमें लो हाई मेडियम तीन रेंज है यह डवल कलेक्टेक्टर है इसमें ना रिवस फारवेट अपने को हाथ में दीया हुआ है यह अगर कोई से भी गेर में रहेगा फिर अगर रिवस लगाएंगे तो आपने कोई ना गेर चेंज नहीं करना पड़ेगा इससे आगे पीछे भी हड़ सकता है अपना टेक्टर इसके अगले टायर रहते हैं नो पांच चोविस के पिछले रहते हैं अपने तोला नो अठाइस के टायर अगर उटाने के लिए इसमें भी एमटेक हाइडोलिक दिया गया है और इसमें है ना जो हाइडोलिक लीवर है रिवर्स फारवेट रहे है मतलब पीटी वहेगी हैंडिसका है अपना वो कलच इंडिपेंड पीटी होएगा एमटेक हाइडोलिक है इसमें डेवल सेंसिंग फार बहुत बढ़ियां है इसमें भी जो लो इवाल दिये गए हैं तो इसका जो एक ब्रेख है वापने अल्हें आज इसमें रहते हैं एकपल के लागल रहते और बढ़ा है और रेटिचर साइज भी मशीन के लिए बहुत अच्छा है यह स्टेक्टर वुच्जी कि इस ट्रीक्टर की सबसे अची खास बात क्या है यह थे इसमें ऐपित अपने को जैसे चेह सो पच्पन है इसमें अपना वह यह सोलन रचाइब जाता है। अगर आप इस ट्रैक्टर की कीमत जानना चाहते हैं तो अभी नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करें और अपनी जानकारी दें यह दीगाए नमबर 965-0933-899 पर कॉल करें हमारी प्रतिनिती आपको कॉल करके पूरी जानकारी और कीमत बता देंगे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें कमेंट करके हमें बताएं कि ट्रैक्टर आपको कैसा लगा और शेर कीजिए इस वीडियो को अपने किसान भाईयों के साथ जल्द ही मिलेंगे एक और जान का दिपूर ट्रेक्टर वीडियो में धन्यवाद